नमस्ते दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि NBT और I am Gujarat की टीम पिछले 10 दिनों से सौराष्ट्र में घूम रही है और हम लोगों का मूड जान रहे हैं, इलेक्शन में माहौल कैसा है ये जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो आज हमने जो ये 10 दिनों में जो भी कुछ देखा, जितने भी लोगों से मिले, उनका एनालिसिस क्या रहा, क्या पिक्चर अभी दिख रहा है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ है NBT ऑनलाइन के एडिटर आलोक जी। तो आलोक जी बताइए, आपको सौराष्ट्र का मूड ओवरऑल कैसा लगा?
देखिए, सौराष्ट्र का ओवरऑल मूड जो लगा वो भाजपा के सपोर्ट में या भाजपा के प्रति कोई लहर नहीं दिखी।
जी। अच्छा।
देखिए, जैसे चुनाव को हम कैसे मापते हैं, जब हम लोग निकलते हैं फील्ड में, लोगों से बात करते हैं, चौक चौराहों पे मिलते हैं, तो हम ये रीड करने की कोशिश करते हैं कि अंडर करंट क्या है।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म बिल्कुल।
तो जो गुजरात में सौराष्ट्र रीजन का अंडर करंट, चाहे हमने अहमदाबाद से शुरू की अपनी यात्रा, फिर द्वारका गए, जामनगर गए, जामनगर टू भावनगर गए, जो अंडर करंट है वो अगर है कोई करंट, तो वो आम आदमी पार्टी की एंट्री और उसको लेकर लोगों में उत्सुकता, उसको जानने की, समझने की, केजरीवाल के जो वादे हैं उसको परखने की, ये अंडर करंट है।
जी। हम्म। राजकोट गए, मोरबी भी देखा हमने। जी। अच्छा। अच्छा। अच्छा जी।
ओवरऑल अगर हम दर्शकों को बताना चाहें, खबर ये बनती है कि आम आदमी पार्टी गुजरात में इन कर गई है, लेकिन नेट रिजल्ट ये निकलता है कि इसके कारण भारतीय जनता पार्टी शायद रिकॉर्ड मतों से, रिकॉर्ड सीटों से गुजरात में सरकार बनाए।
हम्म। जी। हम्म। जी। तो आपका जी, आपका मानना है कि इस बार शायद बीजेपी का जो टारगेट है वो उससे उसके पास पहुंच सकती है 150 सीट्स का।
तो ये दो चीजें हैं। बिल्कुल, मुझे लगता है madhav singh solanki का रिकॉर्ड भी ना कहीं टूट जाए, क्योंकि
मतलब अगर वो टूट गया तो भी आप सरप्राइज्ड नहीं होंगे।
नहीं होंगे। मैं, मैं, मुझे, मेरी गट फीलिंग है कि आम आदमी पार्टी 10 से 15% वोट शेयर कम से कम सौराष्ट्र में, मैं उस तरफ तो नहीं गया हूँ अहमदाबाद के उत्तर में, लेकिन यहाँ 10 से 15% वोट शेयर फॉर श्योर मुझे लगता है ये ला रही है।
अच्छा। जी। जी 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 हाँ। हाँ आलोक जी, मैं आपको ये भी बता दूं कि सौराष्ट्र ही एक ऐसा रीजन है जहां पर बीजेपी को फाइट मिलती है।
बिल्कुल, इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना कि अगर वो सोलंकी का रिकॉर्ड टूटेगा, उसके लिए भाजपा को क्या करना पड़ेगा।
जी। हम्म। हम्म।
भाजपा तो ऑलरेडी यहाँ कठिन परिस्थितियों में 17 में भी थी, 17 में भी फाइट मिला उसको जबरदस्त।
जी। बिल्कुल।
इस बार उस फाइट को आसान बना रही है आम आदमी पार्टी। अब ये हमने भी देखा, आपने भी देखा, जूनागढ़ और अमरेली जैसी सीटों पे, जैसे अमरेली में पांचों सीटों पर जीती थी कांग्रेस, जूनागढ़ में भी आ, एक हाँ 4-1 से आगे थी।
अच्छा। हम्म। जी हाँ। साइजेबल मतलब उनकी सीट ज्यादा थी, नंबर्स। जी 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 हाँ।
बाद में एक ने केशोद वाली सीट के जो विधायक थे वो छोड़कर चले गए, उपचुनाव में भाजपा से जीते।
हम्म। जी हाँ। जी। हम्म।
और जब हम यहाँ आज भावनगर में हैं तो हमें पता चलता है कि भावनगर में जैसे हम लोगों ने एक जो स्टॉपेज लिया और रांगोर चौक पे वहाँ हमने बात की और उसने कैसे हमें समझाया, मतलब उस दुकानदार ने, आमतौर पे यहाँ वैसे पॉलिटिक्स की बात नहीं होती, ऑफ द रिकॉर्ड बैठे हुए, और उसने बताया कि यहाँ जो कांग्रेस के बड़े नेता हैं जीतू वाघानी और
हम जी हाँ, भावनगर में हूँ। हम्म, लोकल लोगों से बात की, जी हाँ। जी। हम्म। हम्म। पहली बार किसी चाय वाले ने आपको पॉलिटिक्स समझाई। जी। नहीं नहीं, आ, जीतू वाघानी बीजेपी के, शक्ति सिंह गोहिल।
सॉरी बीजेपी के, हाँ सो शक्ति सिंह गोहिल और जीतू वाघानी ने मिलके उसका कहना था, उन लोगों ने टिकट बेच दिए।
हाँ, ऐसा उसका कहना था।
और उसकी चिंता ये थी कि raju solanki को कांग्रेस से टिकट मिलना चाहिए था, जिसको उन लोगों ने टिकट नहीं दिया, अब वो आम आदमी पार्टी में है।
जी। हम्म। जी।
अब उसकी ये दलील थी कि raju solanki का असर पूरे भावनगर में है।
जी हाँ।
उसका ये भी कहना था कि एक घाटिया पार या कोई ऐसी एक सीट है घाटियादार,
हम्म, हम्म, गारियाधार।
हाँ भावनगर में, वहाँ का जो एक पट, पटेल कैंडिडेट है वो कास्ट इक्वेशन के हिसाब से भी और अपनी करनी के हिसाब से भी आम आदमी पार्टी को फायदा पहुंचाएगा, क्योंकि उन्होंने बताया हमें कि कैसे कोरोना के दिनों में जब पूरी जनता त्रस्त थी तब उसने न सिर्फ अस्पताल लोगों को पहुंचाए बल्कि कैश मदद करता था।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी हाँ। हम्म। जी।
तो अब सोचिए कि भावनगर में जहां, जूनागढ़ में, अमरेली में जहां कांग्रेस मजबूत रही, वहां अगर आम आदमी पार्टी ने इस तरीके से स्ट्रेटजिकली टिकट बांटे हैं, लोगों को टिकट दिए हैं, और दूसरी तरफ जो लोअर इनकम ग्रुप है वो अगर केजरीवाल के वादों से प्रभावित है, जैसे हमने देखा घांटियाना जा जो गांव था, वहां भी हमने किसानों से बात की।
हम्म। जी, जी हाँ। हम्म। हम्म। जी हाँ। हाँ, हाँ। जी, जी, जी।
अच्छा, वहां तो कोई नौकरी पेशा वाला नहीं था, शहर में
जी हाँ। जी हाँ, वो गांव था अमरेली का घंटियाण गांव।
घंटियार गांव, वहां चबूतरे पे लोग बैठे थे, दस बारह लोग बैठे थे, और उन लोगों ने बताया, वो देखिए लोगों ने ये नहीं बताया कि मैं भाजपा को वोट करूंगा या कांग्रेस को, वो क्या कहते हैं, हमने पूछा भाई आप मुद्दे बताइए, उन्होंने मुद्दे गिनाए।
जी। हम्म। जी। हाँ।
पहले कहा, मैंने हम लोगों ने पूछा स्कूल है तो है, टी आपके बच्चे पढ़ते हैं? नहीं पढ़ते हैं। कहाँ पढ़ते हैं?
हम्म।
सरकार प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं? टीचर ठीक नहीं है। अस्पताल है?
जी हाँ, उन्होंने ये कहा कि यहाँ तक, यहाँ स्कूल में सातवीं तक की पढ़ाई होती है पर टीचर सिर्फ चार ही है,
नहीं है। चार हैं। हमने पूछा अस्पताल है? नहीं, दूर है। अच्छे हैं? नहीं, डॉक्टर अच्छे नहीं।
डॉक्टर नहीं आता।
तीन, जो सबसे बड़ा मुद्दा, ये जो पूरा बेल्ट है जो हम लोग घूम रहे थे तो देखा कपास की खेती हो रही है,
हम्म। जी। जी हाँ।
मूंगफली भी यहाँ खेती होती है, और नींबू जगह जगह पाए गए, गेहूं भी होते हैं।
जी हाँ। नहीं, गेहूं गेहूं भी होते हैं यहाँ पर। जी।
उसके लिए क्या चाहिए किसान को? खाद।
जी।
उसने क्या बताया, चाहे डीएपी हो, यूरिया हो, पोटेशियम हो।
हम्म। जी।
उन्होंने कहा कि पिछले साल जैसे और देश के अन्य हिस्सों से खबर आई थी, यहाँ भी किल्लत थी और आज की तारीख में भी जब वो जाते हैं सरकारी दुकान पर लेने खाद, तो जो ज़रूरी खाद है वो नहीं मिलता, तीन थैलियाँ अलग पकड़ा दी जाती हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म। जी।
तो कहीं ना कहीं और, और उसके जब हम जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं उस गांव का जो तोरण द्वार, हमारे हिंदी में बोलते हैं गेट, उस गेट के दोनों तरफ चारों तरफ झाड़ू वाला फोटो लगा हुआ है, केजरीवाल की तस्वीर है।
जी हाँ। जी जी। जी। जी हाँ, बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
तो ये ग्राउंड लेवल से हम लोगों ने जो रीड किया वो हम बता रहे हैं।
जी हाँ, एक एक बात मैं ये भी ऐड करना चाहूँगा, जैसे कि वहाँ पर एक ग्रामीण थे, उनको मैंने पूछा कि भाई केजरीवाल की आपको कौन सी बातें अच्छी लगती है, तो उन्होंने मुझे आंसर कहा दिया कि जैसे 300 यूनिट फ्री बिजली, और केजरीवाल बड़ी बात कर रहे हैं कि भाई वो स्कूल अच्छी बनाएंगे।
हम्म। हम्म। अच्छी बनाएंगे, हाँ।
गांव वाले ने ये भी कहा कि अगर पढ़ाई अच्छी तो हम भी अच्छे। मैंने कहा क्या बात कर रहे हैं आप।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर मैंने उनसे पूछा कि जैसे केजरीवाल की आपको ये दो बातें याद हैं, वैसे बीजेपी या कांग्रेस वाले किसी नेता की या पक्ष की या मतलब पार्टी की आपको कोई बात याद है?
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि नहीं, वो तो याद नहीं है। मतलब मैं पहली बार देख रहा हूँ कि बीजेपी से ज़्यादा इम्पोर्टेंस, मतलब कि लोगों को किसी और नेता की भी बातें याद रह रही है।
हाँ, उसके पीछे जो एक सामान्य कारण है, जो पॉलिटिकल साइंस में हम लोगों ने पढ़ा, एंटी इनकम्बेंसी, तो 27 साल की सरकार हो गई है अब भाजपा।
जी। जी हाँ। हम्म और दूसरी एक बात कि यहाँ पर लोग कह रहे हैं कि भैया कांग्रेस को भी हमने काफ़ी मौके दे दिए, बीजेपी को भी सत्ताईस साल से दे दी दे रहे हैं मौके, इस बार कुछ नया चाहिए।
हाँ, कोई चूंकि नई पार्टी है और नई पार्टी ने दिल्ली और पंजाब दोनों में उसकी सरकार है, तो इसको लेकर भी लोगों में उत्साह है।
जी हाँ। हम्म हम्म हम्म। जी। जी हाँ।
और जब हम निकले थे पोरबंदर से और कोस्टल हाईवे हम लोगों ने पकड़ लिया, रास्ता भटक गए, वहाँ से फिर हमने एक डाइवर्जन लिया जिसकी जो सड़क खराब थी हमने देखा।
हम्म। जी हाँ। जी। केशोद। जी हाँ।
फिर हम पहुँचे तो वो एक रात में चौक था, वो केशोड विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है, जहाँ से भाजपा के विधायक हैं अभी।
हम्म। केशोद जी हाँ। जी। हम्म।
अब वहाँ पे क्या हुआ, दो पिकअप वैन चलाने वाले साथी मिले, देवायद और नितिन भाई, मैंने नाम याद, हाँ।
जी हाँ। हाँ, आपको नाम भी याद है। जी।
उनसे हमने पूछा क्या, हम लोगों ने बात की तो उन्होंने कहा कि हम लोग ये दूध का पिकअप, दूध असल में दूध ढोते हैं पिकअप वैन पे, तो मतलब कहीं ना कहीं वो भी मालधारी जो होता है उससे जुड़े हो सकते हैं।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म। हाँ, मतलब जो भी है उनका कुछ Business ड्राइविंग का था, वो कुछ व्हीकल चलाते थे।
ड्राइविंग का था पिकअप वैन, पिकअप जो छोटा हमारे यहाँ पिकअप बोलते हैं, पता नहीं है।
जी जी हाँ। हम्म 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 हम्म।
तो उन्होंने फिर ये कहा कि आम आदमी पार्टी यहाँ से आएगी। हमने कहा क्यों? उन्होंने कोई बताया कोई चुडासमा यहाँ पे कैंडिडेट हैं।
जी।
हमने कहा तो क्यों? तो वो उन्होंने बताया कि कोली समुदाय से हैं शायद, उन्होंने ऐसा बताया।
हाँ, उन्होंने एग्जैक्ट मतलब क्या कहा था मुझे याद नहीं है, पर हाँ।
और और हाँ, और बोला कि उसकी कम्युनिटी के लोग भी हैं यहाँ पे और दूसरा उनकी अपील भी है।
हम्म।
हमने कहा क्यों अपील है?
जी।
तो नहीं, यहाँ पे अभी देखिए भीड़ हो गई थी जब वो आए थे, उन्होंने जो कहा है वो गरीबों के लिए बहुत अच्छा है।
हाँ।
और फिर उसने खुद अपनी तरफ से जोड़ दिया कि एक मोदी जी भी आए थे एक समय, लेकिन जब वो आए तो उससे पहले एक नमकीन का पैकेट और एक फ्रूटी सबको दिया गया था, तो वहाँ भीड़ जुटी।
जी हाँ। जी। हम्म।
ये बहुत इंटरेस्टिंग बात थी।
जी हाँ।
उसी समय जब हमने आपने कैमरा निकाला और बात की तो उन दोनों से अलग जो वहाँ दुकानदार था उसके पास पहुँचे, वहाँ उसने कहना शुरू किया कि भाजपा आएगी, बदलाव की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि भाजपा सरकार ने काम किया है।
हम्म। जी। जी हाँ, और चार पांच लोग भी आ गए वहां पर, पता नहीं कहाँ से आ गए थे वो अचानक।
चार पांच लोग भी आ तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि अग एक जब हम अपनी तरफ से कहते हैं कि आप अपनी राय जाहिर करें, जो अपनी तरफ से बोलने आता है उसमें से दस में सात भाजपा के होते हैं, और जो नहीं बोल रहा होता है, जो साइलेंट वोटर है, वो उसकी संख्या ज़्यादा है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। जी हाँ।
लेकिन हमने जो रीड किया वो भाजपा का सपोर्टर नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और जब हम वहां से बात करके निकले और उन दोनों भाइयों से पूछा, नितिन और देवायत से, कि भाई तुम कैमरे पे नहीं आए, पहले तो ये बोल रहे थे, उसने हमें क्या बताया कि जो दुकानदार है वो भाजपा कैंडिडेट का सगा मामा है,
हम्म। हाँ, नहीं नहीं, आ, मतलब वो उसका भांजा है दुकान वाला।
भांजा है, सॉरी, वो मामा।
जी। जी।
अब तो बताइए, तो ये है यहाँ यहाँ सौराष्ट्र में
हम्म। और वहां तक कि हमने उन उनको पूछा कि यहाँ पर सड़कें कैसी हैं, उन्होंने कहा कि बिल्कुल अच्छी है।
बहुत अच्छी है, जबकि हम लोग हाँ खड्डे दिखे, मानने को तैयार नहीं थे, जबकि उसके आगे भी खड्डे गड्ढे थे सड़कों पे।
तो मैंने कहा कि अरे खड्डे दिखे हमें, तो मानने को ही तैयार नहीं था। जी। हम्म।
तो ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। और सबसे बड़ी बात जो बिहार से कनेक्ट करती है इस रीजन को, वो है जाति के आधार पर वोटिंग, कास्ट बेस्ड वोटिंग।
हम्म। अच्छा। हम्म।
मुझे लगता है जो हमें वो नहीं दिखा, अहमदाबाद में नहीं दिखा, वीरमगाम में नहीं दिखा, जामनगर में शहर शहर के इलाके
जी। हम्म। बिल्कुल। जी हाँ, यहाँ पर कुछ लोगों ने ऑफ कैमरा ये बात खुलकर बताई हमें कि भाई यहाँ।
साफ साफ वहाँ पे था कि पक्ष देखकर वोट करते हैं, यहाँ पता चलता है कि कास्ट देखकर वोट करते हैं।
हम्म। जी।
हम जब पोरबंदर में एक वरिष्ठ स्थानीय पत्रकार से मिले, जयेश जोशी जी से, उन्होंने भी बताया पोरबंदर सीट पे कैसे कौन सी जाति का असर है, कैसे मछुआरों की प्रॉब्लम है, कैसे आ, कांदल जडेजा आ, वो अपनी सीट, कौन सी सीट है उसकी, हाँ कुतियारा, वहाँ से कैसे उसको चैलेंज कौन दे रहा है, वहाँ से आपने कैसे किसी मकवाना को मैदान में उतारा है, वो रब्बारी है, उसकी कम्युनिटी की संख्या बहुत ज़्यादा है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। कुतियाना। हम्म। जी। हम्म। जी हाँ।
हमने यहाँ जब हम जूनागढ़ और अम, ये अमरेली आए, वहाँ भी लोगों से बात की तो ये बात निकल कर आई।
जी। हम्म।
और सबसे इंटरेस्टिंग ये है कि जूनागढ़ और अमरेली के इलाके में मुस्लिम वोटर्स की तादाद अच्छी खासी है।
जी जी बिल्कुल।
हमने जब उनको टटोलने की कोशिश की तो ये साफ पता चला कि वो ना ओवैसी से प्रभावित, किसी ने असदुद्दीन ओवैसी का नाम नहीं लिया, और उनको ये लगता है कि ओवैसी चालाक हैं, वो ओवैसी यूपी और बिहार में वोट काट चुके हैं, इसलिए वो इस बार जब हमने आज भी बात की अमरेली में लोगों से और मुस्लिम कम्युनिटी के कुछ लोगों से, उनका साफ था कि भाई ये आए तो हैं लेकिन कुछ कर तो नहीं पाएंगे, तो हम वोट करेंगे कांग्रेस को।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल नाम नहीं लिया। हम्म। जी। जी हाँ। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन उनमें से कुछ ने ये भी कहा कि नहीं, इस बार तो नई पार्टी आई है तो उसको मौका दे।
बिल्कुल।
मतलब जो कांग्रेस का सॉलिड वोट बैंक है, मुस्लिम वोटर, वो भी कहीं ना कहीं जो भाजपा के साथ नहीं रहा, वो अब आप में थोड़ा भी डाइवर्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसके कारण हमें लग रहा है कि सबसे बड़ी खबर गुजरात में 8 दिसंबर को अगर निकलेगी तो ये कि आम आदमी पार्टी एक बड़ी ताकत के तौर पे उभर कर आई, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने प्रचंड बहुमत से, ऐसा अभी तक का ट्रेंड।
जी हाँ, ट्रेडिशनल जी। जी हाँ। बिल्कुल। अच्छा। हम्म। बिल्कुल। उसका फायदा उठा लिया।
अब अगर कुछ बदल जाए, जैसे हमने पूछा मुद्दे क्या हैं, तो अमरेली में पता चला कि मोरबी भी मुद्दा है, ऐसा नहीं है।
जी। हम्म।
वो बात महंगाई, महंगाई, मोरबी और पानी।
जी जी, कई लोगों ने बताया। हम्म। हम्म।
अमरेली की समस्या पानी है। आज से 10 साल पहले भी रिसर्च होते आए, 10 दिनों में एक बार पानी आता है।
बिल्कुल। हम्म।
10 साल बाद बदलाव एक है कि 4 दिन में एक बार पानी आता है।
हाँ, अभी भी कहा कि जी। हाँ, मतलब मैंने उनसे पूछा कि इस बार तो बारिश काफ़ी अच्छी हुई है, तो उन्होंने कहा कि डैम का स्ट्रक्चर कुछ वीक हो गया है, तो अब वो आधा ही भरा जा रहा है। तो मैं तो अभी भी मतलब अभी मानसून जैसे ख़त्म हुआ है थोड़े महीने, एक दो महीने पहले, और इस वक्त भी उनको सिर्फ चार दिन में एक ही बार पानी दिया जा रहा है।
हम्म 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 पानी की समस्या। और दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट जो मुझे दिखा, लोगों ने उठाया, वो ये वो ये कहते हैं कि भाजपा की 27 साल की सरकार तो है, लेकिन जूनागढ़, अमरेली या सौराष्ट्र के उन हिस्सों के साथ सौतेला व्यवहार हो रहा है जो कांग्रेस के गढ़ रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल।
हमने कहा कैसे?
अमरेली में अमरेली में हम कई लोगों ने ये बात बिल्कुल खुलकर बताई हमें।
खुल के हमने कहा कैसे? तो उन्होंने कहा क्यों? क्योंकि यहाँ से कांग्रेस जीतती है तो भाजपा की सरकार है, वो बदला चुकाती है कि हम यहाँ डेवलपमेंट नहीं करेंगे।
जी। हम्म। जी हाँ। हम्म।
हमने कहा इसका आधार, बुनियाद क्या है? तो कई लोगों ने बताया, अमरेली में बोला कोई इंडस्ट्री देख लीजिए आप, नहीं दिखेगी आपको।
हाँ, मतलब लोकल लोगों ने तो वहां तक जी।
एम्प्लॉयमेंट का मुद्दा बहुत बड़ा है। हाँ बताइए आप ही कुछ।
हम्म। हाँ हाँ, मतलब लोकल लोगों ने तो ये भी कहा कि आप अमरेली के रास्ते देख लीजिए। कुछ लोगों ने हमें बताया कि आप वो मार्केट पर जाइए, यहाँ पर जाइए, वहाँ कुछ नहीं है।
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म। हमने एक रिटायर्ड सरकारी कर्मचारी से भी बात की जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में बस चलाता था, ईसा भाई उनका नाम।
हाँ, जी। जी हाँ। जी। हम्म हम्म।
उन्होंने भी यही कहा कि कांग्रेस आएगी। हमने कहा क्यों आएगी? तो कुछ तो लोकल फैक्टर्स हैं, जैसे परेश धनानी, बड़े स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट।
जी। हम्म।
अब उन्होंने बताया कि वो साइकिल लेकर, हम राजकमल चौक पे थे, कि साइकिल लेकर यहीं वो घूमता था, और आज भी वो अगर छोटा हो या बड़ा कोई उसके पास जाता है, वो मदद करने से मना नहीं करता है, इसलिए जीतेगा।
हाँ। जी। हम्म।
हम यहाँ कैंडिडेट देखेंगे, पार्टी नहीं देखेंगे।
जी। हाँ, एक बात मैं जोड़ना चाहूँगा, जैसे मतलब वो थोड़ा टिपिकल गुजराती में है।
मतलब कई लोगों ने हमें ये कहा कि अहिया तो परी हो जाओ से, मतलब कि वो गुजराती में जैसे तू कहकर किसी को बुलाते हैं ना, अब जैसे कि आपका नाम आलोक है तो आपके जो चड्डी दोस्त कहते हैं वो आपको आलोकिया अइया, हाँ जैसे बिहार में कहते हैं आलोकवा जी, तो उसी मतलब टोन में उन्होंने कहा था।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, अलोकवा, हाँ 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 हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। वो, हाँ, तो वो क्या, वो आपके रिश्ते की प्रगाढ़ता को दिखाता है कि आप कितने कनेक्टेड हैं, कितने क्लोज हैं।
हाँ, वो दिखाता है कि जी वोटर्स आपके कितने क्लोज हैं।
और ये चीज़ हमें यहाँ देखने को मिली।
जी। हम्म।
और वो विधानसभा में विपक्ष के नेता भी रह चुके हैं।
जी बिल्कुल।
और जब हमने आज उनसे बात करने की कोशिश की तो वो बहुत सुबह सुबह गांव में क्षेत्र में निकल चुके थे, मतलब वो कैंपेन प्रॉपर कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, हाँ। हम्म।
और आप देखिए, आज हमने हमें क्या, हमें अखबारों के बदले लोगों ने बताया कि यहाँ पर 20 तारीख को मोदी जी आ रहे हैं।
जी। हम्म हम्म।
अगर मोदी एक बड़ा फैक्टर है, उनको आने की यहाँ ज़रूरत क्या है, वो तो केंद्र में है।
अच्छा। जी जी।
अमरेली में कई लोगों ने कही ये बात।
हम्म हम्म हम्म।
इसका मतलब है कि भाजपा को ये पता चल गया है कि इस इलाके में जो कांग्रेस की मजबूती है वो ख़त्म नहीं हो रही है, इसलिए वो आ रहे हैं कि उसको थोड़ा डेंट मारे।
हम्म। जी।
तो ये सब बातें मोदी फैक्टर काम करता है, लेकिन मुझे लगता है कि इस इलाके में जैसे जैसे हम दूर चलते आए हैं ना राजधानी अहमदाबाद के, वो फैक्टर यहाँ तो हमको नहीं दिखाई देता।
जी।
मतलब अगर हम एक मोटे तौर पे ऐसा रंग बदला हुआ है, और मुझे लगता है कि ये बहुत इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि ये बदलाव जो है वो भारतीय जनता पार्टी को टेक्निकली तो फ़ायदा पहुंचाएगा, सीट में कन्वर्जन भी होगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में गुजरात की Politics चेंज होगी।
मतलब पूरा पूरा रंग ही बदल गया चुनाव का। जी। हम्म। पर ये सिर्फ इसी साल की बात है, मतलब इस चुनाव की।
बिल्कुल बिल्कुल।
2027 में शायद पिक्चर कुछ अलग भी हो सकता है।
हाँ, क्योंकि मैं मानता हूं कि 2024 को हम काउंट नहीं करेंगे। यहाँ भी शायद सभी सीटें लोकसभा चुनाव की पिछले भाजपा को गई थी।
हम्म। जी बिल्कुल, पिछले मतलब 2014 और 19 दोनों में।
हाँ, क्योंकि लोकसभा चुनाव में अब एक तरीके से एक क्रॉस हिंदी बेल्ट और नॉर्थ इंडिया ये है कि भाई उसमें नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री के चेहरे हैं, उनके नाम पर वोटिंग होती है।
हाँ। वन साइडेड जी। हम्म। जी।
लेकिन विधानसभा चुनाव में चाहे वो बिहार हो या मध्य प्रदेश हो या राजस्थान हो, आपने देखा कि लोग अलग वोट करते हैं, मतलब वो ट्रेंड होता है वोट करने का अलग, और मुझे लगता है कि वो असर यहाँ भी दिखाई देगा।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। अब हम अगर आंकड़ों की बात करें तो जैसे कि हमने जो 10 लोगों से बात की, मतलब मैं मेरा अंदाज़ा आपसे शेयर कर रहा हूँ, उनमें से सिर्फ 3 लोग बोले खुलकर, और समझिए कि 7 लोग तो बिल्कुल साइलेंट ही रहे।
हम्म। साइलेंट, हाँ।
मतलब कि 70% वोटर्स जो हमने सैंपल लिया साइलेंट है। इसका आप क्या मतलब निकालेंगे?
देखिए, इसका मतलब तो मैं ये निकालूंगा, एक बाद में आया था अमरेली में जब हम बात कर रहे थे तो हमने उससे यही पूछा कि यार कांग्रेस तो है नहीं, ना राहुल गांधी हैं ना कोई है, तो बोला साइलेंट दिखाई दे रहे हैं ना, हम कहा हाँ।
जी। हम्म।
तो ये चाणक्य नीति है उनकी, वो मुस्लिम वोटर था, मैं चाणक्य, इसका क्या मतलब है, जब अभी नहीं दिखाई दे रहे लड़ाई में तो नतीजे में, अरे आप देखिएगा 8 दिसंबर को।
अच्छा। जी। हम्म।
खैर उससे इतर जो आपका सवाल था बिल्कुल सही है, जो वोकल है उसमें 90% भाजपा वोटर है, जो साइलेंट है वो भाजपा को सपोर्ट नहीं कर रहा।
अच्छा। हम्म।
और अगर आपके 10 में 3 बोल रहे हैं और 7 चुप हैं तो मैसेज साफ है।
हम्म। जी। मतलब कुछ भी हो सकता है।
उस 7 में कौन कांग्रेस के साथ है कौन आपके साथ, वो बस सिर्फ इंटरेस्टिंग है।
जी। जी हाँ। पर मोटे तौर पर तो अभी ऐसा कुछ पिक्चर हमें दिख रहा है कि भाई आम आदमी पार्टी कांग्रेस के वोट काट रही है और इसका सीधा फायदा बीजेपी को ही होता हुआ दिख रहा है।
ये एकदम माने बिना किसी लाग लपेट के हम दावे के साथ कह सकते हैं, I am Gujarat dot com के एडिटर होने के नाते, आप NBT के एडिटर होने के नाते, मैं, हमारी रीडिंग ऑब्जेक्टिवली यही कहती है कि एक चीज जो सत्य है इस चुनाव में वो ये कि आम आदमी पार्टी कांग्रेस के वोट बैंक में बहुत जबरदस्त सेंधमारी कर चुकी है, कर चुकी है, बिल्कुल।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल। जी जी बिल्कुल। और केजरीवाल तो यहाँ तक दावे कर रहे हैं कि हम तो बीजेपी के वोट भी तोड़ रहे हैं।
नहीं, वो तो है ही। अब जैसे जहां भाजपा का विधायक है, 99 लोग जीते थे उनके, भाजपा का विधायक है, वहां उसके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी अगर है भाजपा के वोटर्स में तो वो कहाँ जाएंगे?
हम्म। जी। हम्म।
आज की तारीख में कांग्रेस में क्यों जाएंगे? जब कांग्रेस वाले आप में जा रहे हैं तो भाजपा का वोटर अगर उसको बदलना है तो वो उसके पास ऑप्शन है ना अब, तो वो कांग्रेस को पहले से नापसंद करता है क्योंकि वो भाजपा को वोट करता है, कांग्रेस की नीतियों से उसकी दूरी है।
बिल्कुल। जी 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 हाँ। हम्म बिल्कुल। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
अब उसके पास आप है तो वो केजरीवाल में ही शिफ्ट होगा, हालांकि उसकी संख्या थोड़ी कम होगी।
जी हाँ। हम्म।
इसीलिए कई लोगों ने कहा कि भाजपा का वोट बैंक मोटे तौर पर वही है, इंटैक्ट है, लेकिन मुझे नहीं लगता, मतलब मुझे लगता है कि उसमें स्लाइट डेंट तो होगा, माने ऐसा नहीं होगा कि जिससे कि उनका गढ़, लेकिन होगा, बिल्कुल बिल्कुल होगा, ये है।
इंटैक्ट है। जी। हम्म। बिल्कुल। साइजेबल नहीं रहेगा बट थोड़ा उन्नीस बीस तो होगा ही होगा। अच्छा, पर जैसे भी मतलब अगर हम बात करें कि ये सौराष्ट्र की बात हुई और आप गुजरात की पॉलिटिक्स को भी काफ़ी सालों से फॉलो कर रहे हैं, यहाँ पर कभी भी कोई तीसरी जो पार्टी है वो मजबूत नहीं हो पाई।
हम्म।
आम आदमी पार्टी के बारे में आपका क्या ख्याल है ख्याल है मतलब क्या सोच रहे हैं आप?
हम्म। नहीं, मुझे लगता है कि आने से पहले जब मैं नोएडा दिल्ली से चला था चुनाव कवर करने, मुझे भी यही लग रहा था कि ये खबरों में सिर्फ हैं आम आदमी पार्टी, इसका असर यहाँ ज़मीन पे इतना नहीं होगा जितना हमें अब आज दिखाई दे रहा है, जब हम भावनगर में बैठकर तौल रहे हैं लोगों के भाव कि कौन कितने पानी में है, तराजू पे कौन ज़्यादा चढ़ा हुआ है, कौन नीचे खिसका हुआ है।
जी। हम्म। अच्छा। हम्म। जी। हम्म हम्म बिल्कुल। जी।
मुझे लगता है कि वो चीज़ तो दिखाई दे रही है, क्योंकि जब अच्छा, और ये दिखाई देती है बड़े मार्केट में नहीं है। आप आप चलिए टैक्सी में बैठिए, ड्राइवर से बात कीजिए, आप ऑटो वाले से बात कीजिए, आपको दिखाई वो चीज़ देगी।
बिल्कुल। जी जी हाँ।
हमने देखा अमरेली में कैसे एक ऑटो वाले ने पीछे पोस्टर लगाया हुआ था अरविंद केजरीवाल का, जब हमने फोटो ली तो हंस रहा था, बोला हाँ लीजिए, आएगा तो केजरीवाल ही।
हम्म। बिल्कुल हाँ। जी।
तो इस तरह का अगर वोकल सपोर्टर गुजरात में निकल चुका हो, जो मोदी के खिलाफ बोलने से डरता है, कई वोटर तो डरते हैं, बोलते कैमरे पे बात नहीं करूंगा, ऐसे में कोई अगर निकल के ये कहता है कि आएगा तो केजरीवाल ही, ये जो दिल्ली वाली भाषा है, और हालांकि जो भाजपा का वोटर है वो कैसे वहां पे बोल रहा था, अच्छा आप नहीं थे, वो कह रहा था कि नहीं आपको बोल रहा था, मोदी है तो मुमकिन है, आपको ध्यान, तो वो है, ये चीजें हैं धरातल पे, और केजरीवाल ने अपनी जगह बनाई है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता, जिसका फायदा तो भाजपा को होगा, लेकिन आने वाले समय में भाजपा जो कतराती रही है, आप देखिए स्ट्रेटजिकली भाजपा कभी आम आदमी पार्टी का नाम ही नहीं लेती है, उसकी रणनीति का हिस्सा है कि हम उसको जगह दे देंगे, क्यों दें?
अच्छा। हम्म हम्म। जी। बिल्कुल। हाँ हाँ। हम्म। जी। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी। हम्म। जी। हाँ मतलब जी हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। मतलब मोदी जी ने आज तक अपनी स्पीच में कभी भी आम आदमी पार्टी या अरविंद केजरीवाल का जिक्र भी नहीं किया, कभी भी नहीं।
नहीं किया, बिना जिक्र किए उन्होंने कहा कि इस बार कांग्रेस ने गाली देने का ठेका किसी और को दे रखा।
जी हाँ, रेवड़ी कल्चर जो उन्होंने शब्द प्रयोग किया था वो भी इनडायरेक्टली।
हाँ वो भी है, रेवड़ी कल्चर भी वो भी है, और मुझे लगता है कि ये अपने आप में प्रूफ है, लेकिन आने वाले समय में भाजपा बच नहीं सकती अगर उसको गुजरात में अपने दुर्ग को, अपने किले को अभेद्य रखना है, जिसमें कोई एक छेद न कर पाए, तो उनको आम आदमी पार्टी से सीधी चुनौती स्वीकार करनी पड़ेगी।
जी हाँ। जी। हम्म। जी हाँ। बिल्कुल। अच्छा।
ये arvind kejriwal ने इतना मजबूर तो किया है भाजपा।
बिल्कुल कर दिया है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ बनने बात करने के लिए।